Hi everyone, very good morning. मैं अश्विन स्वागत करता हूं आप सभी का आज के डेली वोकैब के सेशन नंबर 15 में। हर दिन के जैसे, हर सेशन के जैसे मैंने आज भी कुछ बहुत ही अच्छे वर्ड्स रखे हैं आप सभी के लिए, उन्हें अभी जानेंगे हम। मैं आपको ये बात बता दूं कि फ्रेजल वर्ब गेट का पार्ट टू, पार्ट वन तो हमने दो तीन दिन पहले ही पढ़ा दिया था, पार्ट टू का भी सेशन जो है वो कल चैनल पे अपलोड कर दिया गया है। If you haven't gone through that session yet, तो आप प्लीज उस सेशन को भी देख लें ताकि गेट फ्रेजल वर्ब पूरी तरीके से आपका तैयार हो जाए। बहुत जल्द हम एक और फ्रेजल वर्ब उसके सारे यूजेस लेकर आप सबके सामने आएंगे। और अभी के लिए आप सभी का बहुत बहुत thank you, क्योंकि it has hardly been a month और एक महीने के ही भीतर somewhere around 1500 subscribers, somewhere around 3000 hours watch time, ये सारी चीज़ें जो हैं वो प्लीजिंग है, सुखद अनुभव कराने वाली हैं। Thank you so much. आप सबके ही ग्रैटिट्यूड, आप सबके ही सपोर्ट से ये सारी चीज़ें पॉसिबल हो पाई हैं। Keep loving this channel as much as you can, keep watching all the videos, keep watching all the content. चलिए ज़्यादा से ज़्यादा इसी तरीके से सपोर्ट करते रहिए। चलिए आज के सेशन को आप स्टार्ट करते हैं। सामने स्क्रीन पे आपको कुछ वर्ड्स दिख रहे होंगे, जिसमें पहला वर्ड है ओपाइन, ये एक वर्ब है। वर्ड नंबर टू मिफ्ड रखा है हमने आज के सेशन में, जो कि एक एडजेक्टिव है। जो तीसरा वर्ड हमने चूज किया है for today session, it is conflate, ये एक वर्ब है। Word number four is aberrant, this is an adjective. और जो लास्ट वर्ड हमने चूज किया है for today session, it is engross, engross एक वर्ब है। अब हम बारी बारी से इनका मीनिंग, इनको याद करने का तरीका, चाहे वो रूट हो, चाहे वो नेमोनिक्स हो, चाहे कोई और तरीका हो जिसे आप ट्रिक भी कह सकते हैं, और इनके dedicated uses along with some relevant synonyms and antonyms, ये सारी चीजें हम बारी बारी से समझने का प्रयास करते हैं, करेंगे। चलिए इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। जो पहला वर्ड ओपाइन है उसे समझते हैं। ओपाइन एक वर्ब है, आप देख सकते हैं क्या मीनिंग है। To opine means to express your opinion, मतलब ओपाइन करने का मतलब है अपनी राय देना, अपने ओपिनियन को देना। अब देखिए आप इसे याद कैसे करेंगे, बड़ा ही सरल है। ओपाइन का ही जो नाउन वर्जन है वो ओपिनियन है, और ओपिनियन का मतलब आप जानते हैं राय, सलाह, सुझाव। तो बिल्कुल उसी प्रकार से आप ओपाइन का भी मीनिंग समझ सकते हैं, जिस प्रकार ओपिनियन का मीनिंग सलाह, सुझाव अथवा राय हो सकता है, तो बस उसी के बाद आप देना वर्ड को ऐड कर दीजिए, जैसे कि सलाह देना, सुझाव देना, राय देना, तो ये ओपाइन हो जाएगा फ्रॉम नाउन टू वर्ब। वही मीनिंग है जो ओपिनियन का मीनिंग है, बस ओपिनियन एक नाउन है और ओपाइन इसी का वर्ब है। प्रॉब्लम बस इतनी है आपके लिए, वो ये कि आप ओपिनियन वर्ड को तो खूब देखते हैं, लेकिन जनरली ओपाइन वर्ड बहुत ज़्यादा आपको देखने को नहीं मिलता। This is why आपको लग सकता है कि न जाने इसका क्या मीनिंग है। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि अब आपको बिल्कुल सरल लग गया होगा। वास्तव में ये सरल ही है समझना। क्यों? क्योंकि ओपिनियन से सीधे तौर पर रिलेट किया जा सकता है। तो क्या सीखा आपने? ओपाइन का मतलब है to suggest, to give your views, to give your ideas, to express your opinion. This means to opine something. चलिए एग्जाम्पल नंबर वन देखिए। Dentist opine flossing is essential for maintaining good health. Dentist का ये मानना है या डेंटिस्ट ये राय देते हैं कि जो फ्लॉसिंग है, फ्लॉसिंग एक प्रोसेस है जो टीथ में अप्लाई की जाती है, जिसे दांत जो है वो सही ऑर्डर में रहते हैं, टेढ़े मेढ़े दाएं बाएं नहीं भागते, लूज नहीं होते हैं, उसको फ्लॉसिंग कहा जाता है। अगर आपको थोड़ा सा कम आइडिया हो क्या मैंने समझाया तो आप इस सेशन के बाद इस वर्ड को गूगल करके देखिएगा, इमेजेस में जाइएगा, आपको और अच्छे से आइडिया मिल जाएगा। तो डेंटिस्ट का क्या मानना है? डेंटिस्ट को ये लगता है कि जो फ्लॉसिंग है ये बेहद आवश्यक है to maintain good dental health. ये डॉक्टर्स ओपाइन करते हैं। ओपाइन का ये पहला एग्जाम्पल था। एग्जाम्पल नंबर टू देखिए। It says while one referee felt the kick was foul. एक रेफरी को लग रहा था कि जो प्लेयर ने, जो फुटबॉलर ने किक मारी है वो फाउल है, मतलब गलत है। While the other referee chose to opine a different outlook on the shot. वहीं दूसरी ओर जो दूसरा रेफरी था उसकी अलग राय थी। He chose to opine a different outlook on the shot. उसने एक अलग राय दी उसी शॉट पर। ओपाइन वर्ड यहां भी यूज किया गया है। ये इस एग्जाम्पल का मीनिंग था। आप एक काम करिए, आउटलुक वर्ड को कहीं लिख लीजिए। आउटलुक का मतलब नजरिया, दृष्टिकोण, और आउटलुक वर्ड की दूसरी प्रॉपर्टी है उसके बाद आने वाला प्रेपोजिशन ऑन। हमेशा याद रखें कि आउटलुक के बाद प्रेपोजिशन ऑन का ही यूज किया जाता है। तो ये था ओपाइन वर्ड का मीनिंग। क्या सीखा आपने? It means to suggest, it means to lecture, it means to give some opinion, it means to express what your inner conscience says. तो ये ओपाइन का मीनिंग था। सिमिलर वर्ड्स भी कुछ हो सकते हैं, जैसे कि सजेस्ट, स्टेट कहना, स्पेकुलेट आशंका व्यक्त करना या आकलन करना। हाँ, तो ये सारे वर्ड्स ओपाइन के synonyms या सिमिलर वर्ड्स कहे जा सकते हैं। तो ये था आज के सेशन का पहला वर्ड ओपाइन, जिसका मीनिंग होता है to give away your ideas, to suggest something. किसी को कोई राय देना, आप इसे सीधे तौर पे ओपिनियन से रिलेट कर लीजिए, सब कुछ इजी हो जाएगा फॉर you.
जो वर्ड नंबर टू है it is miffed. Miffed एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है। पहली बात, ये एक एडजेक्टिव है। इंपॉर्टेंट इसलिए है कि मिफ्ड में आपको कोई बहुत ज्यादा आइडियाज नहीं मिलने वाले हैं, अनलाइक ओपाइन जहां पर आप सीधे उसे ओपिनियन से रिलेट कर सकते थे। You do not have such liberty here in case of miffed. तो आपको इसे याद ही रखना होगा। राइट कॉर्नर पे आपको एक पिक्चर दिख रही है, एक स्माइली है जो कि एंग्री स्टेट को दिखा रही है, मतलब किसी का नाराज होना, गुस्से में होना। Exactly this is what we mean by this word miffed. Miffed का मतलब ही होता है to be very angry, upset होना, इरिटेटेड होना, अनॉयड होना। मिफ्ड बना कैसे है? M I F F, miff से। मिफ में ही जब ईडी लगा दिया गया तो it has become an adjective. Miff का मतलब ही गुस्सा हो सकता है, इरिटेशन हो सकता है, लड़ाई झगड़ा हो सकता है। लड़ाई झगड़ा, इरिटेशन सब गुस्से का ही प्रमाण है। तो मिफ्ड होने का मतलब है to be in excessive anger, to be irritated, to be annoyed, बहुत ज्यादा गुस्से में होना, टू बी मिफ्ड, ये मीनिंग है इसका। एक बात मैं आपको बताऊं कि किसी भी वर्ड के एंड में जब आपको ईडी लगा हुआ दिखे तो आप साफ शब्दों में ये समझ लें कि वो एक एडजेक्टिव ही है। ये हमेशा से एक नियम है। अगर ईडी को हटाया जा सकता है और फिर लगाया जा सकता है तो निश्चित रूप से वो जो वर्ड है एक एडजेक्टिव ही है। हाँ, अगर एक सेंटेंस की बात हो रही हो तो वो वहां पर एक वर्ब के जैसे भी यूज हो सकता है, एडजेक्टिव यानी कि पास्ट पार्टिसिपल के जैसे भी यूज हो सकता है। पर अगर इंडिपेंडेंट तरीके से लिखा, जैसे tired, annoyed, frustrated, surprised, satisfied, किसी सेंटेंस में नहीं, ऐसे ही लिख दिया जाए तो निश्चित रूप से ये वर्ड्स जो है एज एन एडजेक्टिव यूज किए जा रहे हैं। तो क्या सीखा आपने मिफ्ड का मीनिंग? मिफ्ड का मीनिंग है to be in excessive anger, बहुत ज्यादा गुस्से में होना, टू बी इरिटेटेड और अपसेट। एग्जाम्पल नंबर वन देखिए, as the inconsiderate teenage boy. बहुत ही स्ट्रॉन्ग इंग्लिश लिखी है मैंने। इनकंसिडरेट का मतलब है जिसको तमीज ना हो, जिसको ये ना मालूम हो कि दूसरों के बगल में कैसे बैठा जाता है पब्लिक प्लेस पे, how to behave at a public place. ऐसे लोगों को इनकंसिडरेट कहते हैं जो दूसरों की सहूलियत का ध्यान नहीं रखते हैं। Such people are called inconsiderate. तो as the inconsiderate teenage boy continue to smack his gum with his mouth wide open. Mouth wide open का मतलब है मुंह खुला हुआ।
क्या कर रहा था वो बदतमीज टीनेज बॉय कि वो च्विंगम को चबा रहा था। He continued to smack his gum, वो अपने गम को स्मैक कर रहा था, मतलब उसे चबा रहा था, मुंह खोल करके उसे फुला रहा था, हाँ, बलून टाइप से बना रहा था। बहुत से लोगों को ये बिहेवियर बहुत ही इररिस्पॉन्सिबल लगता है, बदतमीजों वाला लगता है, बहुत खराब लगता है बहुत से लोगों को कि कोई उनके बगल में मुंह खोल के चेविंग गम को चबा रहा हो और बलून के जैसे उसे फुला भी रहा हो, है ना। They get irritated जब उन्हें ऐसा दिखता है। तो वैसा ही लिखा है। तभी जो लेडीज थी उन्होंने उस बच्चे को इनकंसिडरेट कहा कि बहुत ही बदतमीज था, अविवेकी था, दूसरों की सुविधाओं को ध्यान में नहीं रखता था। The ladies sitting next to him, तो जो महिलाएं उस बच्चे के, उस व्यक्ति के, उस लड़के के, टीनेज बॉय के बगल में बैठी हुई थी, they were sitting next to him, were miffed with the distracting noise. आवाज आ रही होगी ना चबाने की और बलून को फुलाने की, तो वो नॉइज बहुत ही इरिटेट करेगी, डिस्ट्रैक्टिंग नॉइज होगी। जो भी वो कर रही होंगी, जो भी वो सुन रही होंगी, अगर वो कोई किताब पढ़ रही होंगी तो उस किताब को पढ़ने में उनका मन नहीं लग रहा होगा, because the noise was quite distracting. Distracting होने का मतलब है जो आपको दूसरी ओर खींचे, अट्रैक्शन को आपके तोड़ दे। अट्रैक्ट का ऑपोजिट है डिस्ट्रैक्ट। तो ये एग्जाम्पल नंबर वन था जिसमें मैंने आपको कुछ अच्छे वर्ड्स पढ़ाए, जैसे कि इनकंसिडरेट वर्ड पढ़ाया, with your mouth wide open का मीनिंग आपको क्लियर किया, मिफ्ट भी क्लियर किया, नेक्स्ट टू हिम का मीनिंग क्या होता है मैंने ये बताया, जब कोई आपके बिल्कुल बगल में बैठा हुआ हो। चलिए एग्जाम्पल नंबर टू देखते हैं। Sara was miffed by her boyfriend's lie about being gravely sick as soon as she found him at the movie theater with his friends. सारा बहुत ज्यादा गुस्से में थी, बहुत गुस्से में थी। क्यों? क्योंकि उसके बॉयफ्रेंड ने झूठ बोला था। क्या बोला था झूठ में? That he was gravely sick. यही तो लिखा है, lie about being gravely sick. Gravely का मतलब बहुत ज्यादा, ग्रेव का मतलब ही होता है वेरी सीरियस, ग्रेव सिचुएशन। तो सारा के बॉयफ्रेंड ने यह कहा था कि वो बहुत ज्यादा बीमार है, लेकिन उसने उसे इत्तेफाक से अपने कुछ दोस्तों के साथ मूवी थिएटर में देख लिया। ऐसा देखकर वो बहुत ज्यादा मिफ्ड हो गई, she got miffed, बहुत ज्यादा उसे एंगर सा हो गया, बहुत ज्यादा वो गुस्से में आ गई। चलिए synonyms देखिए। पहला वर्ड है इरिटेटेड, इरिटेट से बना है। Then we have peeved, peeved का मतलब ही होता है बहुत ज्यादा गुस्से में होना, चिड़चिड़ा हो जाना काफी हद तक। ऑफेंडेड जब आप फील करते हैं तो आपको लगता है जैसे किसी ने आप पे कोई अत्याचार किया है, कोई अपराध किया है आपके साथ, है ना, आप, आप पे जुल्म ढाया है। ऑफेंडेड फील करने का यही मतलब है। जैसे कि जब कोई किसी छोटे से जा, या कि, जब कोई किसी जानवर को एक डंडी से पीट रहा हो और उसे वो गुस्सा दिला रहा हो, प्रोवोक करा रहा हो, जिससे वो ऑफेंडेड फील करे, फिर वो उस पर अटैक करे एक तरीके से। मेरी बात आप समझ रहे हैं, ऑफेंडेड होने का ये मतलब है। अनॉयड होना जानते होंगे, अर्क, अर्क से बना, अर्क का मतलब भी इरिटेट करने से हो सकता है। तो अर्क्ड होने का मतलब बहुत ज्यादा एंग्री होना, इरिटेटेड हो जाना। तो ये मिफ्ड के synonyms थे। अब antonyms में वो वर्ड्स आएंगे जिनमें गुस्से के बजाय शांति की बात हो, संतोष की बात हो, खुश होने की बात हो। पढ़िए, काम, कॉम्प्लेसेंट, कॉम्प्लेसेंट का मतलब ही जब आपको संतोष है। कंटेंडेड, कंटेनमेंट से बना, कंटेनमेंट का मतलब ही होता है संतोष या सेटिस्फैक्शन। कंटेंडेड का सिनोनिम सेटिस्फाइड हो सकता है। मॉलिफाइड, मॉलिफाई से बना है, mollify is also very very important verb. अब मॉलिफाइड हो गया तो एडजेक्टिव हो गया। टू मॉलिफाई समबडी का मतलब है किसी व्यक्ति को शांत कराना, वो गुस्से में हो तो उसके गुस्से को शांत कराना, तो मॉलिफाइड हो गया कोई तो शांत हो गया। अपीज का भी यही मतलब है, किसी की इच्छाओं को पूरा करना ताकि वो भड़के ना, गुस्सा ना हो, विद्रोह ना करे, बागी ना हो जाए, अपीज करना इसको कहा जा सकता है। इसी से अपीज्ड बन गया। अपीज पॉलिटिकली बहुत ज्यादा पॉपुलर वर्ड है। जब कभी टाइम मिलेगा मैं अपीज वर्ड को भी और मॉलिफाई वर्ड को भी डिटेल में आपको पढ़ाना चाहूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और वर्ड नंबर थ्री देखते हैं। Word number three that we have chosen for today's session, it is conflate. Conflate एक वर्ब है, इसका मीनिंग पहले पढ़िए, फिर इसका लॉजिक और ट्रिक दोनों में बताऊंगा आपको। To combine two or more things to form a single new thing. दो या दो से अधिक चीजों को मिला करके एक वस्तु बनाना, यही कॉन्फ्लेट का मीनिंग है, मतलब मिला देना। कई सारी चीजें हो, दो या दो से अधिक चीजें हो और उन्हें मिला करके एक बना देना, एक मिश्रण तैयार करना, कई चीजों को एक कर देना। आपको राइट कॉर्नर पे एक पिक्चर दिख रही होगी, दो ब्रिज है, वो ऐ-, ऐसे अलग-अलग चले आ रहे थे और आगे जाकर के आपस में मिल जाते हैं। ये कॉन्फ्लेट करना है। जैसे आप संगम बोलते हैं, वही कॉन्फ्लेट का मीनिंग हो सकता है। दो ब्रिज अलग-अलग आ रहे हैं फ्रॉम टू डिफरेंट डायरेक्शंस और फिर आगे आ करके वो एक सिंगल ब्रिज फॉर्म करते हैं। यही कॉन्फ्लेट का मीनिंग है। जैसे केमिकल रिएक्शन में हाइड्रोजन और ऑक्साइड से मिलकर के एच टू ओ मिल गया, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर के हाइड्रोजन ऑक्साइड जिसको पानी कहा जाता है, या फिर Na और Cl सोडियम और क्लोरीन मिलकर के NaCl को फॉर्म करते हैं। दो या दो से अलग अधिक चीजें जो हैं मिलकर के जब एक कंपाउंड को रेडी करें, एक एंटिटी को फॉर्म करें, तो उसी को कहा जाता है कॉन्फ्लेट। कैसे आप इसे याद करेंगे? दो तरीके हैं। एक तो जो प्रीफिक्स CON कॉन लिखा है वहीं से याद कर लीजिए। कॉन का मतलब ही सर इकट्ठा करने से, मिलाने से होता है, इसी से कनेक्शन बनता है, इसी से कनेक्ट बनता है, इसी से कॉन्फ्रेंस बनता है। कॉन्फ्रेंस क्या होता है? कई लोग जब एक साथ फोन पे बात करें तो वही कॉन्फ्रेंस कॉल हो जाती है। इसी से कॉन्फ्लुएंस बनता है। इस जब नदियों, जब कई नदियां मिलती हैं आपस में, जिसको संगम कहते हैं, तो उसी संगम को कॉन्फ्लुएंस कहा जाता है। इसी से कॉन्ग्रीगेशन बनता है, जो रिलीजियस पीपल होते हैं उनके ग्रुप को कॉन्ग्रीगेशन कहा जाता है। तो CON का मतलब ही होता है कनेक्ट करना, जोड़ना अथवा मिला लेना। तो वहीं से कॉन्फ्लेट को आप समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं कनेक्ट करने की बात होगी। एक और तरीका है समझाने का, वो है जो फ्लेट आप देख रहे हैं FLATE, इससे आप ई को हटाइए, बचेगा क्या? फ्लैट, FLAT बचेगा, जिसे आप फ्लैट कहेंगे। फ्लैट किसको बोलते हैं? फ्लैट एक अपार्टमेंट टाइप से हो सकता है, फ्लोर हो सकता है जिसमें कई कमरे होते हैं। फ्लैट क्या है सर? Set of rooms. तो फ्लैट में कई रूम्स एक साथ है ना, वो उनका एक तरीके से कॉम्बिनेशन है, कलेक्शन है। तो बस वहां से भी याद रख सकते हैं। चॉइस is yours, आप इसे फ्लैट से याद करना चाहते हैं, फ्लैट वुड बी नेमोनिक्स, और अगर कॉन से याद करना चाहते हैं तो वो जेन्युइन मेथड है, क्योंकि कॉन is a prefix जिसका मतलब ही होता है कनेक्ट करना। तो कॉन्फ्लेट का मीनिंग आप समझ गए होंगे। अब कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं, उनको भी मैं आपको समझा देता हूं। एग्जाम्पल नंबर 1 देखिए, the scientist try to conflate the two chemicals but they exploded instead of blending. Scientist ने ट्राई किया कि दो केमिकल्स को वो कॉन्फ्लेट करे, मिला दे आपस में, लेकिन वो मिलने के बजाय एक्सप्लोड कर गए, रिएक्शन हो गए उनमें। एक थर्ड कंपाउंड बनने के बजाय, ब्लेंड करने के बजाय, ब्लेंडिंग का मतलब ही मिलने से होता है, तो ब्लेंड करने के बजाय वो जो है वो बर्स्ट कर गए, एक्सप्लोजन हो गया एक तरीके से उनमें। हाँ, एग्जाम्पल नंबर 2 देखिए, my grandmother tries to conflate my first name with my sister's name. मेरी दादी माँ ट्राई करती है मेरे पहले नाम को मेरी सिस्टर के नाम से मिलाने की, and morph it into one moniker. Moniker का मतलब आप किसी नाम से ले सकते हैं, फेस से ले सकते हैं, जैसे कि दो लोगों के नामों को मिला करके एक नाम बना दिया गया। थोड़ा सा अजीब लग सकता है आपको, मैं एक आपको बताता हूं। जैसे कि अभी देखिए ना, विराट कोहली और अनुष्का की जब मैरिज हुई तो उनके अलग अलग नामों को हटा करके एक कॉमन नाम बना दिया गया विरुष्का। जैसे कि रणवीर सिंह और Deepika Padukone when they tied the knot, तो उनके ना, उनका नाम दे दिया गया दीपवीर। तो ये मॉनिकर कहा जा सकता है। चलिए, मतलब इसी को कहेंगे कॉन्फ्लेट करना, इसी को कॉन्फ्लेशन कहा जा सकता है, जो कि नाउन हो जाएगा कॉन्फ्लेट का। synonyms देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया मिलाने से रिलेशन है इसका, तो मिक्स हो जाएगा, डिसॉल्व घोल देना, अमलगमेशन आप जानते ही होंगे केमिकल प्रोसेस जिसको मिश्रण कहा जाता है, कंबाइन का मतलब भी आप समझ रहे होंगे, मर्ज भी मिला देना, एंटवाइन का मतलब जैसे एक तार के ऊपर दूसरे तार को चढ़ा देना, एक रस्सी के ऊपर दूसरी रस्सी को चढ़ा रस्सी को चढ़ा देना, एंटवाइन करना। तो ये इसके synonyms हो गए, मिलाना। अब antonyms में वो वर्ड्स आएंगे जिनमें सेग्रीगेट करने की बात आएगी, चीजें अगर उलझी हुई हो तो सुलझाने की बात आएगी, है ना, चीजें जो घुली गई घुल गई हो उन्हें अलग अलग करने की बात आएगी। पढ़िए, सेपरेट करना, सेग्रीगेट करना, डिसएंटेंजल करना। Disentangle is a very important word, याद रखें, माइंड it. डिसएंटेंजल, इंटेंजल को ऑपोजिट है, इंटेंजल मतलब फंसा देना, उलझा देना, और डिसएंटेंजल मतलब पृथक करना, अलग कर देना। टैंज रूट वर्ड इसमें यूज हुआ है, टैंज मतलब टच करने से होता है, ज्योमेट्री में टेंजेंट लाइन इसी से बनता है। समय आने पर इस वर्ड को भी मैं आपको समझाऊंगा। सर इसी टैंज से टेंजेंट बनता है, टैंजिबल बनता है, इंटैंजिबल बनता है और डिसइंटेंजिबल, चार अच्छे वर्ड बनते हैं। तो अगर कोई रूट वर्ड, मैं कहता हूं अगर किसी रूट वर्ड से दो भी अच्छे वर्ड बन जाए, दो, ओनली टू गुड वर्ड्स, तो भी उस रूट वर्ड को पढ़ लेना चाहिए। यहां तो चार चार अच्छे वर्ड्स मिल रहे हैं, तो मैं जरूर आपको समय निकाल के इसे पढ़ाऊंगा। अनट्वाइन जो आप देख रहे हैं वो एंटवाइन का ऑपोजिट हो सकता है, यूएन मतलब ऑपोजिट, एंटवाइन मतलब फंसाना, तो अनट्वाइन मतलब सुलझा देना। तो this was word number three of today session, conflate, which means to combine or mix two or more things to form it one, to make it one. ये कॉन्फ्लेट का मीनिंग था। मूव ऑन करते हैं, वर्ड नंबर फोर को देखते हैं। मैं फिर से आपको ये बताना चाहूंगा कि गेट फ्रेजल वर्ब का पार्ट टू का जो सेशन था वो कल चैनल के पेज पे अपलोड कर दिया गया है। अगर आपने उसे अभी तक ना देखा हो तो उसे भी देख सकते हैं। वर्ड नंबर फोर को आप पढ़िए, इट इज एबरेंट। एबरेंट के एंड में ए एन टी लगा हुआ दिख रहा होगा आपको। याद रखें अगर किसी भी वर्ड के में सफिक्स के तौर पे ए एन टी या फिर ई एन टी दिखे तो वो वर्ड एक एडजेक्टिव कहा जाता है। Aberrant is not a positive word, it carries negative meaning. Adjective है, क्या मीनिंग है पढ़िए, स्ट्रेइंग फ्रॉम द नॉर्मल और राइट वे और राइट पाथ। स्ट्रे करने का मतलब ही होता है सर रास्ते से भटक जाना। तो जब कोई नॉर्मल सही रास्ते से भटक करके आ, जो राइट पाथ है उससे भटक करके गलत रास्ते पर चला जाए, रास्ता ही भटक जाए, तो वो एबरेंट कहा जाता है। आपको एक पिक्चर दिख रही है, उसमें तमाम चींटियां जो हैं एक लाइन में चलती चली जा रही हैं और एक चींटी जो है उस लाइन को तोड़ दे रही, तो वो एबरेंट रूट पे जा रही है। She is proceeding on an aberrant path. यही एबरेंट होने का मतलब है, रास्ता भटक जाना। जो सब लोग करें वो आप ना करें, सामान्य से अलग। देखिए मैंने कहा ये पॉजिटिव वर्ड नहीं है, मैं और डिटेल में आपको इसे समझाऊं। मेंटल डिसऑर्डर से रिलेट करता है, मतलब मानसिक पंगुता से रिलेट करता है। अगर किसी व्यक्ति का दिमाग बहुत ज्यादा अच्छे से काम ना कर रहा हो और वो सही रास्ते पर ना चले, क्या पहले करना चाहिए क्या बाद में, उसे इन चीजों का आइडिया ना हो। जैसे कि कोई <laughs> मतलब आप समझिएगा फनी है, जैसे कि कोई ब्रश करने के बाद वॉशरूम जाए, नॉर्मली तो वॉशरूम के बाद ब्रश किया जाता है, तो वह एबरेंट हो जाएगा। मेरी बात आप समझ रहे हैं, इस तरीके से एबरेंट कहा जाता है। तो नॉर्मल तरीके से जो बिहेव ना करे, इसेंट्रिक हो जाए, सनकी तरीके से, बेवकूफों के तरीके से, पागलों के तरीके से व्यवहार करना एबरेंट होना कहा जाता है। एक मैं जरूरी मदद करूंगा आपकी यहां पर, वो ये कि एबरेंट में प्रीफिक्स में ए बी आया है। रूट वर्ड ए बी या प्रीफिक्स ए बी मैं आप सबको पढ़ा चुका हूं, काफी पहले मैं पढ़ा चुका हूं। चैनल की प्लेलिस्ट में रूट वर्ड ए बी नाम से एक सेशन है, अगर आपने उसे ना देखा हो तो तुरंत देखें, क्योंकि उस रूट वर्ड से मैंने समवेयर अराउंड 20 वर्ड्स बनाए थे और उनमें से कोई भी वर्ड वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस का नहीं था। सब noun, adjective, verb, common errors में पूछे जाने वाले, फिलर्स में, synonyms, antonyms में, क्लोज टेस्ट में, इन सब जगहों पूछे जाने वर्ड्स ही मैं, पूछे जाने वाले वर्ड्स ही मैंने बनाए थे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रूट वर्ड है एबी या बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रीफिक्स है एबी, तो जरूर आप इसे पढ़ लें। एबी का मतलब ही होता है सर अवे, दूर जाना। तो एबरेंट जब आप हो जाएंगे तो आप सामान्य प्रक्रिया से दूर चले जाएंगे, जिस रास्ते पे सब चल रहे हैं उस रास्ते पे आप नहीं चलेंगे। इसलिए नहीं कि आप कोई बहुत कुछ नया करना चाहते हैं, एक नया इतिहास रचना चाहते हैं, नहीं, बल्कि इसलिए क्योंकि आपकी बुद्धि नहीं काम कर रही है, आप सही का अनुमान नहीं लगा पा रहे हैं, जिसकी वजह से आप रास्ता भटक गए हैं। Something that is not normal, something that is not natural.
हाँ, something that is not common, something that is not ordinary और एक्सपेक्टेड, वही है एबरेंट और पूरी तरीके से नेगेटिव वर्ड है, माइंड it. चलिए एग्जाम्पल नंबर 1 देखिए। An aberrant growth of body cells is often a symptom of cancer. Cancer में क्या होता है? इंसान के शरीर की जो कोशिकाएं हैं वो अनियंत्रित तरीके से वृद्धि करती हैं। मानव शरीर की कोशिकाएं वृद्धि तो करती हैं, ग्रोथ तो होती ही है उनमें, इन सेल्स में, ह्यूमन बॉडी में जो सेल्स होती हैं, टिश्यूज होते हैं, लेकिन अगर यही ग्रोथ अनकंट्रोल्ड हो जाए, बेवजह अनियंत्रित तरीके से हो जाए, तो उसी से ही तो सर समस्याएं हो जाती और कैंसर हो जाता है कई बार लोगों को। तो aberrant growth of body cells, किसी को भी ऐसी बॉडी सेल्स की तो ग्रोथ नहीं चाहिए ना। हर कोई चाहता है कि उसकी बॉडी सेल्स में ग्रोथ हो, पर does anyone require aberrant growth of body cells? नहीं। तो एबरेंट कहां से पॉजिटिव वर्ड हुआ? नेगेटिव ही तो हुआ। चलिए एग्जाम्पल नंबर 2 देखिए। My unusual uncle has an aberrant way of trying, tying, I'm sorry, his shoelaces. हाँ, मतलब मेरे जो अंकल हैं वो अलग तरीके से शू लेसेस को बांधते हैं। हम आप जिस तरीके से शू लेसेस बांधते होंगे, जो सामान्य तरीका है, हाँ, जूतों की बद्धियों को बांधने का, शू लेसेस को टाई करने का, वो कुछ अलग तरीके से उन शू लेसेस को टाई करते होंगे, मतलब जिसे आप नॉर्मल ना कहें, अजीबोगरीब तरीका था उनका। तो aberrant way of tying shoe laces कहा जाएगा। एग्जाम्पल नंबर 3 देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है ये। When the astronomer looked into his telescope, जब एस्ट्रोनॉमर ने अपने टेलीस्कोप में झांक कर देखा, देखा, he was shocked by the sight of a star moving in an aberrant path. वो ये देख करके दंग रह गया कि एक सितारा, एक स्टार, एक तारा जो है, जो उसका पाथ होना चाहिए, जो उसका रास्ता होना चाहिए, नॉर्मल पाथ होना चाहिए, उस नॉर्मल पाथ, उस रास्ते पर नहीं चल रहा था, वो एक एबरेंट पाथ पे चल रहा था। ऐसी तो, ऐसा तो, अ, ऐसी तो स्पीड, ऐसी तो, ऐसा तो मूवमेंट आप नहीं एक्सपेक्ट करेंगे ना। जैसे कि जितने भी प्लैनेट्स होते हैं उनकी अपनी कक्षाएं होती हैं, ऑर्बिट्स होती हैं, सर्टेन स्पीड होती है, उसी तरीके से वो मूव करते रहते हैं। अगर वो अपनी कक्षा से बाहर चले जाए या जो उनकी स्पीड है उसमें एक बदलाव हो जाए, तो क्या ये अच्छी घटना है? नहीं, ये अच्छी घटना तो नहीं है, और इसी वजह से इसको एबरेंट कहा जाएगा। तो कुल मिला के aberrant is not a positive word. Root word AB का सेशन अगर आप देखेंगे तो सिर्फ एबरेंट ही नहीं सीखेंगे, you will learn many more words like aberrant. चलिए सिनोनिम देखिए, एबनॉर्मल। देखिए एबनॉर्मल में भी रूट वर्ड एबी का यूज किया गया है सर। डिस्ट्रैक्टेड जो रास्ते से भटका हुआ हो, एटिपिकल जो कि टिपिकल का ऑपोजिट हो जाएगा, टिपिकल मतलब सामान्य, एटिपिकल जो असामान्य हो। इरेंट एर से बनता है सर, एर मतलब गलती करना। अब जो व्यक्ति एबरेंट होगा, रास्ता बदल देगा, रास्ते रास्ते नहीं चलेगा, वो गलती भी तो कर रहा है, तो उसे इरेंट भी कहा जाता है। एर या एरर से याद कर सकते हैं, डेविएंट डेविएशन से याद कर सकते हैं। एंगल ऑफ डेविएशन होता है, लाइट चैप्टर में पढ़ा जाता है, विचलन को शायद कहते हैं, I am not sure, लेकिन डेविएट करने का मतलब रास्ते से भटकना होता है। इसेंट्रिक सनकी को कहा जाता है। डाइवर्जन, डाइवर्जन इसी से बनता है। एरिंग, जैसे एरेंट बनता है वैसे एरिंग बन जाता है। इरेंट मतलब गलती करना और एरिंग का मतलब भी गलती करने से हो सकता है। एरर यहां भी है, एरिंग में भी एरर है और इरेंट में भी एरर है। तो ये एबरेंट के synonyms थे। अब antonyms में वो वर्ड्स आएंगे जिनमें गलती करना ना हो, सामान्य तरीके से सही रास्ते पर चलने वाली बातें हो, like natural, normal, regular, typical, atypical का ऑपोजिट, कॉमन, स्वाभाविक, ये सारे वर्ड्स एबरेंट के ऑपोजिट हो जाएंगे। कैसा लग रहा है आप सभी को ये सेशन अभी तक का, मुझे प्लीज बताएं। अच्छा लगता है मेरा वीडियो तो ज्यादा से ज्यादा इसे अपने फ्रेंड्स में शेयर किया करें, लाइक जरूर करें, बाकी सब कुछ आपके ऊपर है। लाइक जरूर करें क्योंकि उससे ही मुझे पता चलता है कि एक्सेप्टेंस कितना ज्यादा है। आप कितना शेयर करते हैं ये तो मैं नहीं देख पाता हूं, हाँ, लेकिन आप कितना लाइक करते हैं वो मुझे दिखता है, तो वो एक एक्ट ऑफ इनकरेजमेंट है मेरे लिए आप सभी की तरफ से। तो जरूर मेरी ऐसी हेल्प किया करें। Whenever you find my session worth watching, जब भी कभी आपको लगता है कि हाँ बहुत अच्छा कंटेंट मैं लाया हूं और अच्छे कंटेंट से ज्यादा अच्छे तरीके से मैंने आपको उसे पढ़ाया है, तो do me this favour, please do me this favour. चलिए आगे बढ़ते हैं और लास्ट वर्ड को भी पढ़ लेते हैं। The last word is engross. Engross एक वर्ब है, पहले आप इसे पढ़िए फिर मैं इसका भी तरीका बताता हूं कि आप कैसे इसे याद रख सकेंगे। If something engrosses you, it interest you so much that you do not notice anything else. मतलब कोई चीज अगर आपको इनग्रॉस करती है तो आप इस कदर उसमें तल्लीन हो जाते हैं, मगन हो जाते हैं कि आप इर्द गिर्द कुछ और भी और आप नोटिस नहीं करते। इनग्रॉस करने का यही मतलब है, आ, एक तरीके से मंत्रमुग्ध कर देना, अपनी ओर खींचना, आ, बहुत ज्यादा पसंद आना, लीन हो जाना। जैसे कि एक साधु ईश्वर की भक्ति में लीन रहता है। इनग्रॉस करना, कई बार सॉन्ग्स इतने ज्यादा अच्छे होते हैं कि आपने हेडफोन लगा लिया और आप उसी में मस्त हैं, सुन रहे हैं, आप जान ही नहीं पा रहे कि इर्द गिर्द क्या हो रहा है। इनग्रॉस करना, जैसे कि बहुत सारे लोग जो हैं वो पबजी खेलते हैं, वीडियो गेम्स, और उसमें इस कदर मस्त हो जाते हैं कि पीछे से कोई अगर टीप मार दे तब भी ना जान पाए कि किसने ये काम किया है ना। ये है इनग्रॉस हो जाने का, बहुत ज्यादा तल्लीन हो जाना। अच्छा, अब आप इसे याद कैसे करेंगे? देखिए राइट कॉर्नर पे पिक्चर बनी हुई जिसमें एक बच्ची जो है, आंखें भी बनी हुई हैं, आंखें गड़ा करके, बड़ी बड़ी आंखें खोल करके कोई इलेक्ट्रॉनिक गैजेट है और उसको बहुत मन से देख रही है, बहुत ज्यादा, she is deeply involve, इतना कि ऑब्सेस्ड लग रहा है कि वो हो गई है उस गैजेट के साथ, उस शो के साथ। तो इनग्रॉस होने का ये मीनिंग है। अच्छा, ये तो पिक्चर हो गया, अब वास्तव में आप इसे कैसे समझेंगे फटाफट, वो देखिए। इनग्रॉस को आप ग्रॉस से समझिए। ग्रॉस का मतलब ही होता है सारा का सारा, ग्रॉस इनकम होती है, ग्रॉस इनकम, ग्रॉस का मतलब ही होता है कंप्लीट, होल, एंटायर, बस वहीं से रिलेट कर लीजिए। और जब किसी भी वर्ड के पहले ईएन लगता है या बाद में ईएन लगता है तो वो शब्द तुरंत अपनी पेरेंट फॉर्म को छोड़ करके, हाँ, फट से एक वर्ब में तब्दील हो जाता है। तो इनग्रॉस एक वर्ब हो गया। जैसे एक वर्ड है मुझे याद आ रहा, slave, S L A V E, slave बोलते हैं गुलाम को, नौकर को, दास को। Slave is a noun. अब जब स्लेव के आगे ई एन लगा देते हैं तो slave which is a noun अपनी पेरेंट फॉर्म को छोड़ करके तुरंत तुरंत वर्ब में तब्दील हो जाएगा। यह है प्रीफिक्स ई एन का बेनिफिट। सफिक्स के तरीके से भी आता है, जैसे threat, T H R E A T, threat, खतरा, it is also a noun. इस थ्रेट के बाद में ई एन लगा दीजिए, थ्रेटन, तो थ्रेटन डराना, चैलेंज करना, धमकी देना, फट से ये भी वर्ड बन जाएगा। तो प्रीफिक्स या सफिक्स किसी भी तरीके से अगर किसी वर्ड में ई एन का यूज हो सकता है तो ऐसा होने पर वर्ड अपनी पेरेंट फॉर्म को क्विट करके, छोड़ करके एक वर्ब में कन्वर्ट हो जाता है। This is the beauty of this prefix and suffix called E N. अच्छा, अब मीनिंग पढ़िए। ग्रॉस से सर जरूर रिलेट करिए। ग्रॉस मतलब सारा का सारा, तो कोई चीज अगर इनग्रॉस करती तो आपका सारा का सारा ध्यान अपनी ओर खींच लेती है। एग्जाम्पल नंबर वन देखिए, विद डार्क स्टोरी लाइंस, मतलब इसमें कुछ हॉरर जैसा होगा, and dreadful murder plots, dreadful जो भयावह हो, डरावने हो, लिख लीजिएगा, very important word dreadful. These crime books will engross you to the very last page. आपको मालूम ही है कि जितने भी सस्पेंस वाली मूवीज, शोज, थ्रिलर्स होते हैं, ऐसी चीजें आपको बहुत ज्यादा अपनी ओर खींचती हैं, है ना। आप लगातार टिल एंड आप देखना चाहते हैं, जैसे सावधान इंडिया, बार बार आगे स्टोरी बढ़ती है, आपका मन करता देखते ही चले जाएं, देखते ही चले जाएं। यही हॉरर मूवीज का, सस्पेंस थ्रिलर ड्रामास का यही तरीका ही है। इसी तरीके से वो ऑडियंस को रिटेन करते हैं। अच्छा, यही लिखा हुआ है इसमें, ये जो क्राइम बुक्स, बुक्स हैं इनकी स्टोरी लाइन ऐसी ही है, हाँ, dreadful murder plots, dark story lines, ये इनके फीचर्स हैं। तो ये अंतिम पेज तक, they will engross you to the very last page. आप जब तक आखिरी पेज को नहीं पढ़ डालेंगे, from beginning to end, from page number 1 to page number 10, या from first page to last page तक आप इसमें फंसे ही रहेंगे। जब तक आप लास्ट पेज को नहीं पढ़ डालेंगे, ये आपको इनग्रॉस करके रखता है या रखेगा। एग्जाम्पल नंबर 2 देखिए। Hopefully, the plastic keys will engross the crying baby for a while. For a while का मतलब है कुछ देर के लिए। कोई कह रहा है बच्चा रो रहा है तो आप उसे प्लास्टिक कीज दे देते हैं और क्या कहते हैं, आशा करते हैं कि जो प्लास्टिक कीज है ये कुछ देर तक बच्चे को उलझा के रखेंगे, कुछ देर तक बच्चा जो है वो इन्हीं में खेलता रहेगा, उलझ जाएगा, फिर से अब कुछ और डिमांड नहीं करेगा, फिर से एक्सक्यूज मी, एक्सक्यूज मी, फिर से वो नहीं रोएगा। इनग्रॉस करेंगे ये प्लास्टिक कीज उसको for a while. For a while is a phrase for some time, for some time जिसको कहा जा सकता है। अब synonyms में वो वर्ड्स आएंगे जिनमें अट्रैक्ट करने की बात आएगी, इंचैंट करने की बात आएगी, खींचने की बात आएगी, एब्जॉर्ब करने की बात आएगी। पढ़िए ना, एब्जॉर्ब हो गया, कैप्चर हो गया, इमर्ज हो गया, इंगेज करना हो गया, ये सारे वर्ड्स जो है वो इनग्रॉस के synonyms हो सकते हैं। इंचैंट भी हो सकता है, है ना, अट्रैक्ट भी हो सकता है, ये भी। अब antonyms में वो वर्ड जो आपको अपनी ओर खींचने के बजाय दूर भगाए, कोई लगन ना हो, एक तरीके से कोई लगाव ना हो, बोर, डिस्ट्रैक्ट, टायर, इरिटेट, जो चीजें आपको थका दे, गुस्सा दिलाए, अपनी ओर ना खींचे, डिस्ट्रैक्ट करे, बोरिंग फील कराए, वो इनग्रॉस का ऑपोजिट हो जाएगा। तो ये था आज के सेशन का वर्ड नंबर 5 इनग्रॉस, जिसका मतलब है अपनी ओर खींचना। तो इस तरीके से आज का ये सेशन ओवर हो जाता है, जिसमें मैंने आपको 5 अच्छे वर्ड्स पढ़ाए, ओपाइन, मिफ्ट, कॉन्फ्लेट, एबरेंट और इनग्रॉस। ओपाइन को मैंने ओपिनियन से रिलेट करके बताया कि सुझाव देना, राय देना। मिफ्ट को मैंने आपको बताया कि इंपॉर्टेंट वर्ड है, एडजेक्टिव है और गुस्सा होने से इसका रिलेशन है। कॉन्फ्लेट का मतलब है कई सारी चीजों को मिला करके एक कर देना। वर्ड नंबर 3 कॉन्फ्लेट था।
कैसे समझाया था? जो प्रीफिक्स कॉन है उससे कि कॉन का मतलब ही होता है कनेक्ट करना, कलेक्ट करना, इकट्ठा करना, एक बनाना, और फ्लैट से भी रिलेट करके बताया था, flat set of set of rooms जिसको कहा जाता है, जब सारे रूम्स एक जगह हो। फिर अभी अभी मैंने आपको एबरेंट वर्ड पढ़ाया था थोड़ी देर पहले। एबरेंट में मैंने आपको बताया जो मानसिक रूप से पंगु हो, सही रास्ते पे ना चले, गलत रास्ते पर ही चले। ये भी रूट वर्ड के सहारे मैंने आप सबको पढ़ने को कहा है। इसे रूट वर्ड का सेशन जो कि चैनल की प्लेलिस्ट पे अवेलेबल है, वहां से देख सकते हैं। और अभी अभी जस्ट अभी मैंने आपको इनग्रॉस वर्ड पढ़ाया, जिसका मतलब है पूरी तरीके से किसी का ध्यान अपनी ओर खींच लेना, किसी चीज में मगन हो जाना, तल्लीन हो जाना, मस्त हो जाना जिसको कहा जा सकता है। ग्रॉस वर्ड से रिलेट करके बताया, ग्रॉस का मतलब ही होता है complete. So this way we have come to the end of today session. How was it for you? Please do let me know. मुझे जरूर बताएं। ज्यादा से ज्यादा इसे लाइक करें, हो सके तो शेयर भी करें, अपने प्रेशियस कमेंट्स को भी दिया करें। शाम को संभवतः एक नया सेशन मिलेगा आप सभी को, पॉसिबली ऑन द ग्रामर। हो सकता है शाम को सेशन ना हो, कल सेशन हो, जैसा भी होगा आप सभी को बता दिया जाएगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा होगा, साथ ही साथ बेल आइकॉन को प्रेस कर रखा होगा, तो निश्चित रूप से आपको नोटिफिकेशन भी आ ही जाता होगा। So this is it for today's session, that's it what we have. अब अभी के लिए इतना ही। अपना अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care, have a good day.